अनुपमा की लाइफ में खुशियां आती तो है लेकिन तिकती नहीं है फिशले काफी टाइम से अनुजो और अनुपमा के बीच में प्रॉब्लम्स टेल रही थी जिसे फाइनली अनुपमा ने जाकर खत्म किया और दोनों के बीच कुछ रोमांटिक और प्यारे प्यारे मुवमेंस देखने को मिले जिसके बाद फैंज बहुत खुश हो गए अनुपमा सीरियल सिर्फ इसी वज़ा से ही टॉप पर नहीं बना रहता है बलकि इस शो में ड्रामा की कोई भी कमी नहीं रहती है और किस तरह से अनुझ अनुपमा हमेशा दो फैमिली के बीच में फस्ते हैं अभी तर्थ हमें वो कहानी देखने को मिल रही थी लेकिन अब आपको बता दे कि अनुझ और अनुपमा की लाइफ में अब एक और बड़ा चैलेंज आने वाला है जिसे अफकोर्स अनुपमा हेड ओन लेगी दरसल होगा ये कि छोटी अनुझ की रियल मा एक बर फिर से इस शो में एंटर करेगी जी हाँ आपने सही सुना छोटी अनुझ की रियल मा का किरदार निभाएंगी अक्रेस छवीव पांडे जो की अनुपमा के सामने आकर खड़ी हो चाएंगी और अपनी बेटी की राइस मांगती नजर आएंगी लेकिन अनुपमा इतनी असानी से पीछे हटने वालों में से नहीं है एक यहाँ पर कस्टेडी बैटल भी देखने को मिल सकता है जहाँ पर अनुपमा और छोटी अनुपमा की बायलोजिकल मदर के बीच में एक तगड़ी फाइट हो सकती है छोटी अनुपमा को अपने परस रखने के लिए अनुपमा कुछ भी करेगी और एक बार फिर से उसकी वही स्ट्रोंग और फर्म साइट सामने आएगी और किस तरह से अनुपमा का इस सब में अनुझ साथ देगा ये रहेगी आगे की स्टोरी लाइन फिलाल दिखाया ज़ा रहा है कि किस तरह से शाथ फैमिली और परितोष की वज़े से अनुझ और अनुपमा परेशान है लेकिन उसके बावजूत भी दोनों अपने लिए कुछ अच्छे अच्छे मुवमेंट्स निकाल ही लेते हैं लेकिन जब छोटी अनुझ की रियल मा आएगी तो अनुपमा इतनी भी जादा शांत नजर नहीं आएगी और ड्रामा तो होना बनता ही है